आज हम बात करेंगे HDFC bank की। पिछले कुछ दिनों में आप देख रहे हैं कि HDFC bank में भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है। इनफैक्ट जब हम बात करते हैं लार्ज कैप कंपनीज में, HDFC bank Bharat में सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। कभी हम सोच भी नहीं सकते कि एक दिन में आठ परसेंट गिर जाएगा। इनफैक्ट अगर आप इतिहास में देखोगे इसके चार्ट में लास्ट टाइम जब इतनी बड़ी गिरावट हुई थी तो हमें जाना पड़ेगा दो हज़ार बीस में, जब कोविड का समय था, तब जाके HDFC bank में इतनी बड़ी गिरावट हुई। तो एक्चुअली में आपका, मेरा और सबका एक ही सवाल है कि ऐसा हुआ क्या? तो बेसिकली जब आप जाओगे HDFC bank में काफी बड़ा ट्रिगर था उसके रिजल्ट का, यानी नतीजे। तो नतीजे कैसे रहे थे? अगर आप डिटेल में सिर्फ नतीजे यानी नंबर्स को चेक करोगे ना तो इतने खराब नतीजे नहीं थे। तो बड़ा सवाल है कि यार इतने खराब नतीजे नहीं थे उसके बाद भी आठ परसेंट HDFC जैसा बैंक क्यों गिर गया? क्योंकि वहां पे हमें देखना पड़ता है, जब भी नतीजों की बात करेंगे एक चीज जो हम देखते हैं एनालिस्ट का क्या अनुमान है। तो एनालिस्ट के साथ जब HDFC bank के मैनेजमेंट ने कॉन्फ्रेंस कॉल की तो वहां पर जो एनालिस्ट थे उनको कुछ बातें बिल्कुल पसंद नहीं आई इस बैंक से रिलेटेड। बड़ा सवाल है ये किस टाइप की बातें थी। इसमें एक जो सबसे प्रोमिनेंट चीज थी कि HDFC bank का एडीआर ज्यादा बढ़ के आया है। आप सवाल पूछोगे एडीआर होता क्या है? इसका मतलब है एडवांस टू डिपॉजिट रेशियो। इसको सिंपल शब्दों में बताऊं तो आप जानते हो बैंक कैसे काम करता है। कोई भी बैंक आपको लोन तभी दे सकता है जब उसके पास डिपॉजिट आती है। आप बैंक में saving account, current account, fix deposit के तौर पर बैंक में डिपॉजिट देते हो और वही पैसा बैंक उसको लोन के रूप में आगे देता है। लेकिन समस्या क्या हुई HDFC bank के साथ कि ये जो लोन देने का और डिपॉजिट के बीच का अंतर है ना, ये बहुत ज्यादा बढ़ गया। यानी ADR advance to deposit ratio आपका वन से ऊपर चला गया। जनरली हम लोग बैंक में मान के चलते हैं कि ये रेशियो वन से नीचे रहे तो काफी अच्छा माना जाता है। HDFC bank के केस में ये ऊपर चला गया। परसेंटेज के टर्म्स में देखोगे तो हंड्रेड परसेंट के ऊपर चला गया है। ये क्यों हुआ? क्योंकि आपको रिसेंटली पता है HDFC bank और HDFC limited जो इसकी एक एनबीएफसी थी, दोनों का मर्जर यानी विलय हुआ था। विलय होने के बाद ये रेशियो बढ़ गया और ये चीज एनालिस्ट को बिल्कुल पसंद नहीं आई, जिसकी वजह से HDFC bank में भारी भरकम बिकवाली हो चुकी है। और करंटली अभी भी मार्केट में आप देखोगे शेयर प्राइस और थोड़ा सा ड्रॉप हो रहे हैं। तो बड़ा सवाल है कि यार HDFC bank जैसा शेयर अगर इतना गिर जाता है, क्या ये अच्छा निवेश के लिए समय है? अब अगर आप कंपेयर करोगे भारत के दो सबसे बड़े प्राइवेट बैंक्स को, HDFC bank और आईसीआईसीआई बैंक में, कहीं ना कहीं दोनों की वैल्यूएशन एक दूसरे के बिल्कुल आसपास आ चुकी है। ये रेशियो आप प्राइस टू बुक रेशियो जो कि प्रेफर किया जाता है बैंक के केस में, वहां पे आप देखोगे ऑलमोस्ट दोनों का सेम हो रहा है। तो शायद अगर आप लंबे समय के निवेशक हैं तो maybe maybe HDFC bank in valuations पर अट्रैक्टिव बेट हो सकती है। HDFC bank को लेके आपका क्या विचार है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। इस टाइप की और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching.